मध्यप्रदेश में जोतिरादित्य सिंधिया इंदिनों सियासत का केंद्र बने हुए हैं। उनकी गैर मौझूदगी को लेकर कॉंग्रेस और बीजेपी आमने सावने आ गए हैं। जहां कॉंग्रेस उन्हें लापता बता रही है तो वहीं बीजेपी बचाव करने से पीछे नहीं हट रही है। दरसल हाल ही में मध्यप्रदेश के पूर्व सीम कमलनाथ के करीबी कॉंग्रेस विधायक प्रमीर पाठक ने सोचल मीडिया पर एक पोस्टर जारी करके सिंधिया के लापता होने पर सवाल उठाए थे। इस पर उर्जा मंत्री और जोतिरादित्य सिंध सिंधिया के करीबी प्रद्योबन सिंग तोमर ने पलटवार किया। उन्होंने कहा कि महाराज दिल्ली में बैट कर सारा इंतिजाम कर रहे हैं। भले ही पीजेपी सांसत जोतिरादित्य सिंधिया दिल्ली में हो लेकिन वो सूबे के लोगों के लिए ऑक्सिजन, रेम्रेसि भी लिये थे। इसके साथ तोमर ने कहा कि महाराज दिखावा नहीं करते हैं और ना लोगों की सच्ची सेवा करने के लिए सामने आना जरूरी है। अब हले ही सिंधिया की वज़े से बैक फुट पर आई बीजेपी उनका कितना भी बचापकियों न कर लेकिन कॉंग्रेस उन्हें घेरने से पीछे नहीं हटेगी। कॉंग्रेस विधायक प्रमीर पाठक ने कहा कि मत धूनों इन्हें संकट के समय मध्यप्रदेश में सिंधिया जी अपने निजी कार्यों से हैं विदेश में हम लोग भी घरों में कैद बैट सकते थे हम भी चार्टर फ्लाइट से आपकी तरह विदेश भाग सकते थे। इतना ही नहीं इस से पहले कमलनात की मीडिया कॉडिनेटर नरेंद्र सलूजा ने सिंधिया पर तंच कसा। उन्होंने सिंधिया की जो तस्वीर साजा की है जिसमें वो बीजेपी की सतस्ता लेने के बाद पीम मोधी से मुलाकात करने पहुचे थे। सलूजा ने इस फोटो को शेर करते हुए कहा कि मुझे भी 15 महीने पूरे हो गए हैं मंत्रीपत का इंपजार करते करते डील कब पूरी होगी। अब कॉंग्रेस ने तो सिंधिया कुछ उतरफा घेर लिया है जिसकी वज़े से बीजेपी भी फंस चुकी अब देखना हुगा कि महाराज को राज बीजेपी में कब तक रहता है।